नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC India, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Ornamental फिशेस के बारे में। अगर इन मछलियों के बारे में आपको थोड़ा बहुत भी पता है तो आप इनसे अच्छा business कर सकते हैं, इनको पाल सकते हैं, इनकी नर्सरी तैयार कर सकते हैं और इसी के साथ एक्वेरियम वाली शॉप भी आप खुद की शुरू कर सकते हैं। क्योंकि जितने बड़े होटल हैं, बड़े हॉस्पिटल हैं या फिर बहुत से लोग जो आजकल मछलियों को पालना पसंद करते हैं, वो इसका अच्छा खासा पैसा आपको देते हैं और इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि इसके अंदर वैरायटी कौन-कौन सी है। तो मैं आज आपको Varieties के बारे में बताऊंगा। आपको एक बात मैं श्योर कर दूं कि इसके अंदर दो प्रकार से हम इसको कैटेगराइज करेंगे। पहली वो वैरायटी जो अंडे देती है और फिर अंडों में से बच्चे निकलते हैं, और फिर हम वो वैरायटी बताएंगे जो सीधे बच्चों को जन्म देती है, और दोनों में से कौन से पालने में ज्यादा फायदा है इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको बताता हूं अंडे देने वाली जो इसमें Ornamental फिशेस में जो वैरायटी है उनके बारे में। पहली है स्ट्रिप्ड बार्ब्स, फिर है रोजी बार्ब्स, फिर है रेड लाइन टोरपेडो बार्ब्स, फिर एक रोज बैरा होती है। रोज बैरा के अंदर कई आती है, जैसे slender rosebara, glow light rosebara, sword tail rosebara, और इसी के साथ गोल्ड fish जो एक्वेरियम में पालने के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। उसके अंदर कई सारी वैरायटियां हैं, जैसे comet, lion head, oranda, red cap, wild tail, shubunkin, bubble eye, ये सारी की सारी गोल्ड fish की कैटेगरी है। इसी के साथ साथ इसमें एक एंगल fish भी होती है, बहुत प्यारी होती है, एकदम षटकोण की तरह लगती है। और इसके अंदर जो है जेंट डानिडो, एक होती है पर्ल डानियो, एक होती है जेब्रा डानियो, और एक होती है बेटा के अंदर। बेटा के अंदर कई उसके अंदर फिशेस की वैरायटी होती है, वो भी बहुत अच्छी होती है। और इसी के साथ टेट्रा, टेट्रा जो है इसके अंदर ब्लैक विडो टेट्रा होती है, फ्लेम टेट्रा होती है, नियॉन टेट्रा होती है, कार्डिनल टेट्रा होती है। और एक जो वैरायटी है उसे गुरामी बोलते हैं, उसके अंदर भी कई सारी वैरायटी है, जैसे three gourami, three spot gourami बोलते हैं इसको, पर्ल गुरामी बोलते हैं, और moonlight gourami, giant gourami, kissing gourami. ये किसिंग वाली बहुत प्यारी सी जो है मछली होती है और एक्वेरियम में आपकी, आपने इसकी बहुत सारी मीम वाली वीडियो भी देखी होंगी। अब आपको मैं बताता हूं वो Varieties जो अंडे नहीं देती, सीधा बच्चे को ही जन्म देती है, उनके बारे में। इसमें सबसे पहली होती है गुप्पी। गुप्पी के अंदर कई वैरायटी होती है, जैसे lyre tail, delta, sword tail, फैंटेल और वैलीटेल। फिर इसके अंदर आती है मोली, मोली के अंदर ब्लैक मोली और लायर टेल मोली। फिर इसके अंदर आती है स्वॉर्ड टेल वाली, जैसे ग्रीन स्वॉर्ड टेल और बॉटम स्वॉर्ड टेल। और फिर इसके अंदर आती है साउथर्न पैटी। तो ये सारी जो मछलियां हैं इन्हें आप लोग पाल सकते हैं। इसके अंदर जो बच्चे देती है वो बेटर रहती है, क्योंकि उसने 50 से 100 बच्चे देने हैं। अंडे वाली अंडे देती बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसमें फिर आपको उसी किस्म का मेल जो है वो छोड़ना पड़ता है। और ये मछलियों के अंदर मेल फीमेल वाला जो चक्कर है, इसके अंदर जो है कई बारी पैसे जो हैं वो आपके ज़्यादा खर्च हो जाते हैं। जैसे आपके पास fish है वो सारी की सारी, क्योंकि इसमें ज़्यादा रेशो तो लाई नहीं जाती। अब 100 fish लाते हैं उसमें से आपको 35 मेल मिल जाएं, लेकिन इसमें इतना बड़ा काम नहीं होता, इसमें तो 10 ले आए और सारी की सारी फीमेल आ गई, तो फिर उसके साथ वाला मेल लाना मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आप एक्वेरियम का बड़ा काम करते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप अंडे वाली भी पालिए और दूसरी भी पालिए, लेकिन दोनों को अलग-अलग रखिए, अलग-अलग रख के आप इन्हें पाल सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको काफ़ी सारी वैरायटी बताई, आपकी फेवरेट वैरायटी कौन सी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। देखते रहिए ABC India.